हेलो एवरीवन, ओम नमः शिवाय, JAI BHOLENATH। कैसे हो आप सब लोग? आशा है कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम जो रीडिंग करने जा रहे हैं वो देखेंगे कि आपके पर्सन की डीप स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स आपके लिए इस वक्त क्या है। तो ये एक जनरल और टाइमलेस रीडिंग होने वाला है, तो इस जनरल टाइमलेस रीडिंग को आप लोग कभी भी देख सकते हो, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। बहुत सारी लव मैसेजेस, बहुत कुछ है और यही चीज़ मैं आपको बोलूँगी कि आप जब भी रीडिंग देखते हो किसी का तो मन में आपके पार्टनर के बारे में ही ज़्यादा से ज़्यादा सोचिए, क्योंकि आप जैसा सोचोगे आपको अक्यूरेट वैसे ही एनर्जीज मिलेगी, ठीक है। ये चीज़ बहुत सही होता है एक्चुअली में। हम्म, लेट्स सी। ये नो कांटेक्ट लेस कांटेक्ट हर एक चीज़ के लिए है, तो आप जैसा चाहो चीज़ों को लेके देख सकते हो, ठीक है। पहला हमारे पास है सरप्राइज़। तो मुझे लगता है कि हम्म, आपके पार्टनर की तरफ से कुछ अनएक्सपेक्टेड एक्शंस हो सकते हैं, कुछ अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हो सकती है, ठीक है। वो चाहे शायद सडनली आपको कॉल मैसेज करे या फिर सडनली आके आपसे बात करना स्टार्ट कर दे, ये चीज़ थोड़ा हो सकता है। मुझे यहाँ पे दिख रहा है फ्लावर्स लेके आपसे मिलने के लिए आ जाए या फिर आपसे बात करने के लिए आ जाए, यू नो फ्लावर्स से रिलेटेड मुझे कुछ होता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। वाइट कलर की फ्लावर, लिली फ्लावर, इस तरीके से मुझे थोड़ी सी चीज़ें दिख रही है। खैर जो भी है, आपके पर्सन जो है कुछ सडन एक्शन ले सकते हैं, शो करेंगे ये अपनी फीलिंग्स को, जो भी उनके दिल दिमाग में चल रही है वो अपनी फीलिंग्स को कहीं ना कहीं शो करने की कोशिश करेंगे। वो आपको दिखाएंगे कि देखो मुझे तुम्हारे लिए ये फीलिंग्स है, मैं तुम्हारे लिए ये फील करता हूँ या फिर करती हूँ। सो मुझे यहाँ पे बेसिकली चीज़ें अच्छी होती हुई दिख रही है। मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि वो जो है चीज़ों को ज़ाहिर करेंगे। अभी इतने दिनों से जो वो चुपचाप बैठे थे, कुछ नहीं बोल रहे थे, वो चीज़ों को लेके ज़ाहिर करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका जो फेथ है ना वो यहाँ पे बड़ा काम आ रहा है, ठीक है। क्योंकि आपका जो फेथ है कि एक दिन ये इंसान मेरे लाइफ में लौटेंगे, मेरे साथ जस्टिस करेंगे, वो चीज़ होगा। क्योंकि मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि इनजस्टिस तो डेफिनेटली नहीं होगा, तो आपका फेथ रंग लाएगा। और मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपकी तरफ आपका पार्टनर का प्यार आ रहा है, ठीक है। जो चीज़ आप नहीं देख पा रहे हो वो चीज़ मैं यहाँ पे बहुत क्लियरली देख पा रही हूँ। इसी के हिसाब से प्लीज़ आप लोग एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कीजिए। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टा पे डीएम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन जो है आपकी तरफ आ रहे हैं, मैं इसको देख पा रही हूँ और बहुत जल्दी आपको भी ये चीज़ दिखेगा। सो खुशी मनाओ, दुखी रहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको जो चाहिए वो इंसान आपके लाइफ में बहुत जल्दी लौट के आ रहा है। अगर आपको बटरफ्लाइज दिखते हैं और ख़ास करके ब्लू कलर के बटरफ्लाइज दिखते हैं तो ऐसा दिख रहा है कि आपके रिलेशनशिप में इवोल्यूशन और चेंज आ रहा है, ठीक है। आपकी और एक चीज़ है कि आपके पर्सन के अंदर जो इनर चाइल्ड है, मतलब एक जो बचपना है, जिस बचपने की वजह से ना वो आपको कमिटमेंट देते हैं और ना ही वो आपके साथ जस्टिस करते हैं, ठीक है। तो मुझे वो चीज़ दिख रही है कि आ, ये पर्सन जो है अपने इनर चाइल्ड को हील करने की कोशिश कर रहे हैं एंड और वो आएंगे। और एक चीज़ है कि आपकी रिलेशनशिप एक नेक्स्ट स्टेप आगे जाएगी। जैसे एक होती है ना कि चीज़ होती है आना जाना, बात करना बंद करना, रिकन्सिलिएशन, दूर होना, ये सब चीज़ें जो है एक होती है, होती रहती है ना, एक होती है कम होती है चीज़ें। तो यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन जो है उस फेज़ को ब्रेक करेंगे और कुछ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, कुछ आगे बढ़ाने की चीज़ों को कोशिश करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पे आपको खुश होना चाहिए क्योंकि जो फेज़ से आप दोनों गुजर रहे हो वो कुछ चेंज होगा। और अगर कोई पास्ट के रिलेशनशिप की वजह से यहाँ पे इशू है, मतलब आपका कोई पास्ट का रिलेशनशिप था या फिर इस पर्सन का कोई पास्ट का रिलेशनशिप था, इस वजह से अभी के रिलेशनशिप में इशू हो रहा है, या फिर कोई और रिलेशन की वजह से यहाँ पे इशू हो रहा है, वो चीज़ भी यहाँ पे मैक्सिमम सॉल्व हो जाएगा आप दोनों के बीच में, मुझे ऐसा दिख रहा है। और कहीं ना कहीं वो भी ये सोच रहे हैं, ठीक है। और इनका कुछ माइंड चेंज होगा बहुत। इन्होंने माइंडसेट करके कुछ बैठा ये बैठे थे कि मुझे इस रिश्ते में इतना तक करना है, इससे आगे नहीं करना है, ये सब चीज़ जो उनके माइंड में था, मुझे कहीं ना कहीं उनका माइंडसेट काफ़ी हद तक चेंज होता हुआ, वो खुद चेंज होते हुए यहाँ पे मुझे दिख रहे हैं। कॉल करेंगे आपको, मैसेज करेंगे, इधर उधर की बातें करेंगे, ठीक है। और एक होता है ना कि पूरी तरीके से रिश्ता जल गया है, जल भुन के ख़त्म हो गया है, कहीं ना कहीं आपको <clears throat> ये एक लग रहा था ना, लेकिन चीज़ें एक्चुअली में ऐसी नहीं है, रिश्ता पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है। ये सोच रहे हैं बात करने का, कॉल पे एक बार बात कर लें, एक बार मैसेज पे आपसे बात कर लें, तो ये सब चीज़ें वो मुझे सोचते हुए दिख रहे हैं। नेक्स्ट है हमारे पास आ, उनका कहीं ना कहीं एक मैसेज है कि I feel guilty, बहुत ज़्यादा ही उनको बुरा लग रहा है उन्होंने जो आपके साथ किया। देखो, मुझे जैसे ही मैंने ये देखा कि मुझे ये चीज़ वाइब आया कि वो कहीं ना कहीं अपने आप से भी थोड़ी नज़र नहीं मिला पा रहे हैं, वो कहीं ना कहीं अपने आप से भी थोड़ा बात नहीं कर पा रहे हैं, वो थोड़ा सा खुद को you know guilty वो फील कर रहे हैं, वो थोड़ा सा उनको कहीं ना कहीं एक वो खुद की नज़र में थोड़े गिरे हुए हो गए हैं, ठीक है। सो उनको गिल्टी फील होती है, उनको चीज़ें काफ़ी हद तक बुरी लगती है। जितना आपको बुरा लगता है ना कि इस इंसान ने मेरे साथ गलत किया, उससे कहीं ज़्यादा उनको खुद का, खुद के साथ बुरा लगता है कि मैंने इस इंसान के साथ गलत किया। और याद रखिए ये ऑल साइन वालों के लिए रीडिंग है, ठीक है। तो आप कोई मत पूछना कि ये किस साइन वालों के लिए है या फिर उस साइन वालों के लिए है, ठीक है, ओके। देन मुझे दिखता है I am afraid of commitment. तो हो सकता है कि ये वही चीज़ से बहुत ज़्यादा डरते हैं, ये कमिटमेंट से बहुत ज़्यादा डरते हैं या फिर ये आपसे बात करने से बहुत ज़्यादा डरते हैं। मुझे ये कमिटमेंट फोबिक इस तरीके से कुछ आ, मुझे मोस्टली दिख रहे हैं, ठीक है। या फिर वो रिलेशनशिप चाहते हैं लेकिन शादी तक नहीं पहुंचा पाएंगे, वो सिर्फ अनकंडीशनल लव आपसे करते हैं। ये सिचुएशन मुझे दिख रहा है क्योंकि चाहते वो बहुत कुछ हैं लेकिन वो आपको कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे एक प्रॉपर रिलेशनशिप का या फिर एक प्रॉपर रीयूनियन करने का, ये सब चीज़ का वो कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे। तो इसीलिए भी उनको थोड़ा सा जो है बुरा लग रहा है, ठीक है। वो डरते भी हैं, कुछ और भी चीज़ें हो सकती है जिस चीज़ की वजह से वो थोड़े से डरते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है I want to tell you the truth. अगर कुछ सच ऐसी है जो ये आपसे बोल नहीं पा रहे हैं, चाह के भी बोल नहीं पा रहे हैं, तो वो कुछ सच आपको बोल देना चाहते हैं, ठीक है। मुझे भी यही लगता है यहाँ पे कि कुछ चीज़ें ऐसी है, अदरवाइज़ अफ्रेड का कार्ड कभी नहीं आता कि वो डर रहे हैं या फिर you know उनके दिमाग में कुछ चीज़ों को लेके डर है। अगर ओके कुछ चीज़ों को लेके डर है, अगर सिचुएशन ऐसी है कि सब कुछ सही चल रहा है, उनकी तरफ से इशू है, तो डर कभी नहीं होता। डर है इसका मतलब ये है कि वो कुछ चीज़ें आपसे छुपा रहे हैं, ठीक है। मतलब ऑलरेडी उनको रियलाइजेशन हो रही है कि मैं ये गलत कर रहा हूँ तुम्हारे साथ, इसीलिए वो कमिटमेंट से डर रहे हैं। अगर वो डरे नहीं होते तो मतलब ये कि वो जानबूझ के सब कुछ कर रहे हैं। सो ये पर्सन मुझे बेसिकली दिख रहे हैं कि वो आपको कुछ सच बताना चाहते हैं। कुछ भी ये सच हो सकता है जो सुन के शायद आप कभी एक्सपेक्ट नहीं करोगे कि ऐसा भी कुछ हो सकता है हमारे रिश्ते में, ठीक है। और कुछ कार्ड्स देखते हैं। हम्म, चलो। Okay, three of sword.
देखो यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बोलूँगी कि दिक्कत की कोई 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 भी बात नहीं है, ठीक है। दिक्कत की कोई बात नहीं है, बिल्कुल चिल करो, क्योंकि यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि हार्ट ब्रेक से आपके पर्सन गुजर रहे हैं, आप नहीं गुजर रहे हो। मतलब आप गुजर रहे हो, आपको तकलीफ़ हो रही है, ये चीज़ है यहाँ पे, लेकिन कहीं ना कहीं एक लेवल का हार्ट ब्रेक वो भी अपने लाइफ में देख रहे हैं, एक लेवल की परेशानी वो भी अपने लाइफ में देख रहे हैं। आप दोनों के बीच में जो इंसान बिल्कुल प्लान करके आया था ना कि ऐसा करके उसका रिश्ता तोड़ूंगी या फिर वैसा करके उनका रिश्ता तोड़ूंगी, उस इंसान का ये पर्सन खुद ही वाट लगा देंगे, मुझे <laughs> यहाँ पे ऐसा दिख रहा है। और एक चीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली यहाँ पे दिख रही है, दैट इज़ फीलिंग। बहुत प्यार है उनको, बहुत प्यार है, बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट कॉर्नर उनके दिल में आपके लिए है। बहुत ज़्यादा ये पर्सन अंडरस्टैंडिंग है, बहुत ज़्यादा वो आपको अंडरस्टैंड करते हैं, बहुत ज़्यादा वो आपको you know पसंद करते हैं। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि चीज़ें जो है ना एंड तक बहुत अच्छी जाएगी। आप जिस तरीके से सोच रहे हो कि ये रिश्ता मुझे प्रॉब्लम दे रहा है, टेंशन दे रहा है, ऐसा कुछ नहीं होगा, चीज़ें काफ़ी अच्छा जाएगा। और ये नाइन्टी परसेंट आपका दिल जीतने की कोशिश करेंगे। ये पर्सन ऐसे हैं कि आपको ऐसा नहीं बोलेंगे कि तुम भाड़ में जाओ और मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बिल्कुल दो परसेंट उनकी ये माइंडसेट नहीं है, ठीक है। मुझे मोस्टली ऐसा लग रहा है कि ये जस्ट एक you know वो आपका दिल जीतना चाहेंगे, ठीक है। और वो ज़्यादा फोकस कर रहे हैं you know आप ही के साथ बात करना, आगे बढ़ना, इससे ध्यान हट के उनका थोड़ा सा फोकस अभी जा रहा है जो ऑलरेडी आप दोनों के बीच में हार्ट प्रॉब्लम हुआ है, मतलब हार्ट ब्रेक हुआ है, हार्ट इशू हुआ है, you know उस चीज़ के ऊपर वो ज़्यादा थोड़ा देख रहे हैं कि उसको कैसे फिक्स किया जाए। पहले अगर हो सके तो मैं इसको थोड़ा सा फिक्स करूँ, फिर बाद में जाके मेरा वो रिलेशनशिप को मैं कंटिन्यू करूँ, ठीक है। तो वो कहीं ना कहीं अभी उस चीज़ में भी एक फंसे हुए हैं कि I have to fix this first, मुझे यहाँ पे सही करना है, फिर मैं तुम्हारे पास जाऊँगी, वरना जो दर्द तुम्हारे पास है, मेरे दिल में है, इसको बिना सॉल्व किए अगर जाऊँ तो फिर हम दोनों ही लाइक एक दूसरे का एक दूसरे को समझ नहीं पाएंगे और फिर दोनों के बीच में ही प्रॉब्लम होगा, राइट। तो ये पर्सन आपका दिल तो जीतना चाहते हैं, ये रिश्ता तो जीतना चाहते हैं, लेकिन आ, कहीं ना कहीं आ, मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा जो है ये ऐसे ही है, ये ऐसे ही है, ये नेगेटिव चीज़ को ज़्यादा सोचते हैं रादर देन पॉजिटिव चीज़। आप इनको सौ समझाने की कोशिश करो, ये नहीं समझेंगे जब तक वो खुद नहीं समझते हैं कि क्या चीज़ें है क्या नहीं है, ठीक है। तो ये ऐसे ही पर्सन है, ये बंदा है फिर बंदी ऐसे ही है। तो आप इनको जितना समझाना था समझा के आपने छोड़ दिया, छोड़ दो, कोई ज़रूरत नहीं है माथा फोड़ी करने की, क्योंकि मुझे तो एटलीस्ट यही दिख रहा है। ये तभी आगे बढ़ेंगे जब ये खुद समझना चाहेंगे। आप लिमिट क्रॉस करके इनको अगर समझाओगे ना, ये आ, क्या बोलते हैं इसको, बहुत ज़्यादा जो है भाव खाएंगे, ठीक है।
अरे ये तो मेरे पास बार बार आ रहा है समझाने के लिए या फिर बार बार आ रही है समझाने के लिए, तो मैं थोड़ा और ना नाटक करता हूँ या फिर नाटक करती हूँ। तो डेफिनेटली यहाँ पे वही चीज़ है। आप लिमिट अप, आप एक बात समझ लो कि ये पर्सन को आना है आपके पास, आज नहीं तो कल आना है। हद से ज़्यादा समझाओगे तो वो डिले करेंगे, क्योंकि उनको पता है ना, ठीक है। और एक चीज़ मुझे पता है कि, और एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, ये पर्सन आपको हद से ज़्यादा अच्छा सोचते हैं, ये कभी आपको बुरा सोचते ही नहीं है, क्योंकि आपने कभी इनका बुरा किया ही नहीं है, राइट। तो ये पर्सन आपको हद से ज़्यादा अच्छा अच्छा सोचते हैं। और कुछ खास देखते हैं। एंजल्स प्लीज़ गाइड अस कि ये पर्सन और क्या फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं इस वक्त राइट नाउ आपके लिए। हम्म, आपकी एनर्जी थोड़ी देख लेती हूँ, चेक इन कर लेती हूँ। बात करने के लिए बहुत कोशिश कर रहे हो आप, ठीक है, हद से ज़्यादा आगे बढ़ रहे हो, ठीक है। थोड़ा खुद के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाओ आप, क्योंकि मुझे इतना बहुत क्लियरली दिख रहा है कि आप इतना ज़्यादा कोशिश कर रहे हो, इतना ज़्यादा कोशिश कर रहे हो कि सामने वाला अगर आपको ये भी बोले कि डोंट कॉल मी, तब भी आप कॉल करते हो। इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा अपने आप के ऊपर आपको ज़रूर रोक लगाना चाहिए, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि आप इज़्ज़त खो के प्यार करो। प्यार करो, कोई मना नहीं कर रहा है प्यार करने के लिए, अपने पार्टनर के सामने झुको, कोई मना नहीं कर रहा है झुकने के लिए, लेकिन जहाँ बिल्कुल इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ जाती है वो करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन आपको डेफिनेटली लगाना चाहिए। और एक चीज़ आपका डर है कि व्हाट इफ़ अगर फ्यूचर में मेरा इसके साथ रिकन्सिलिएशन नहीं होता है तो, फ्यूचर में शादी नहीं होता है तो, इस चीज़ को सोच के आप ज़्यादा डर के ज़्यादा कोशिशें कर रहे हो, राइट, कि अभी अगर मैंने ये बंद कर दिया तो ये मुझे भूल जाएगा। मेरी जान, कोई किसी को नहीं भूलता है। प्रायोरिटी टाइमिंग्स की बात होती है। आज अगर वो आपको छोड़ के गए हैं, कल उनको भी वैसे ही सिचुएशन देखने के लिए मिलेगा और वो वैसे ही आपके लाइफ में वापस आएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये पर्सन आपसे क्लोज़ होने की कोशिश करेंगे जैसे आप कर रहे हो, बस थोड़ा धैर्य बना के रखो। ओके, हर हर महादेव। पता नहीं क्यों बड़ा मन हुआ मैं फिर से मेरे महादेव का नाम लूँ। शायद आपको बहुत तकलीफ़ हो रही है, आप में से कुछ लोग तो रो भी रहे हो। पता नहीं क्यों मुझे ये एनर्जी फील हुआ। सब लोगों का नहीं, कुछ लोगों का मुझे लग रहा है कि बड़ा भारी सा मन है, सुबह से अच्छा नहीं लग रहा है, माइंड बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, ऐसा लग रहा है कि क्या करूं क्या करूं, नेक्स्ट स्टेप क्या लूँ।
उन लोगों के लिए बड़ा मन मेरा भारी लग रहा है। मेरे पास आपकी एनर्जी आ रही है, सो थोड़ा सा ठीक है, संभाल के। और और ऑनेस्टली बोलूँ, मेरा इंट्यूशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। शायद भगवान चाहते थे मैं इस लाइन में आऊँ, इंट्यूशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है मेरा, कभी गलत नहीं होता है। ओके, सो नेक्स्ट मुझे यहाँ पे जो फीलिंग्स दिख रही है, नेक्स्ट ऐसा यहाँ पे लग रहा है जैसे कि आपके पार्टनर जो हैं आपके साथ बहुत अच्छा फ्यूचर देख रहे हैं। आपको पता भी नहीं है कि वो क्या सोच रहे हैं, वो कितना पॉजिटिव सोच रहे हैं या फिर वो कितना पॉजिटिव फ्यूचर वो आपके साथ देखना चाहते हैं या फिर देख रहे हैं। आप तो सिर्फ अभी का देख रहे हो, वो तो आगे का भी सोच रहे हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि अबाउट द प्रॉस्पेरिटी, आप दोनों ना एक दूसरे के लिए बड़ा लकी हो एंड ऑनेस्टली आप दोनों मिलके लाइफ में बहुत ग्रो करोगे, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ोगे, मुझे यहाँ पे दिख रही है। सेवन ऑफ वॉन्ड के साथ ऐसा लग रहा है कि जितना भी स्टैंड लेने की कोशिश करो ना करो, कुछ भी करो, आप अगर अब हाथ धर के बैठ भी जाओगे ना तो भी ये पर्सन आपका एक्शन लेंगे, क्योंकि मुझे यहाँ पे बार बार जैसे आप आप तो सिर्फ बात करना चाहते हो कि क्यों मुझे ब्लॉक करके रखा है, मेरे से बात कर लो, बहुत टाइम हो गया, ठीक है। आप तो you know talking term पे आना चाहते हो, लेकिन आपके पार्टनर का तो कुछ अलग ही फॉर्म है, आपके पार्टनर का कुछ अलग अलग ही थॉट है। वो सिर्फ टॉकिंग टर्म पे नहीं आना चाहते, वो आपके क्लोज आना चाहते हैं। जैसा सिचुएशन आगे चल रहा था वैसा नहीं चलना चाहते, वो फिर से you know वही late night call, unlimited text, वही सारी चीज़ें जो है वो आपके साथ फिर से कंटिन्यू करना चाहते हैं, ठीक है। और जो भी आप में से जो भी पर्सन है जिनकी पार्टनर के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग ईगो था, ठीक है, ये फूल कार्ड के साथ मुझे दिख रहा है कि वो अपना ईगो छोड़ देंगे। ये पर्सन अपने ईगो को बहुत और कंटिन्यू नहीं करेंगे। जितना इन्होंने आपको एज एन ऑप्शन यूज़ किया है, आप आने वाले वक्त में देखोगे वो उतना ही वो आपको प्रायोरिटाइज़ करेंगे, आपको ही उतना प्रायोरिटी देंगे। एक दिन ये सब होगा, क्योंकि मुझे ऐसा दिख रहा है कि वो शायद किसी की बात नहीं सुनना चाहते या फिर वो शायद you know किसी की अंडर you know मैं बोलना नहीं चाहती वो वर्ड्स, वो सारी चीज़ें वो सुनना नहीं चाहते हैं। उनके एक होती है ना कि कुछ लोग बड़े ज़िद्दी होते हैं, मेरे को बात करना है तो करना है, मेरे को एक्शन लेना है तो लेना है, चाहे जितना भी you know situation साथ दे ना दे, कुछ भी परिस्थिति हो, उसी तरीके से, ठीक है। तो मुझे भी आपके पार्टनर का सिचुएशन वही दिख रहा है, सिचुएशन साथ दे या ना दे, इनको बात करनी है तो करनी है, कोई भी रोक नहीं सकता इनको आपसे बात ना करने से, ठीक है। So this person has decided, इन्होंने डिसाइड किया है, चाहे मेरे साथ कोई खड़ा रहे ना रहे, मुझसे कोई you know कुछ बोले ना बोले, बस मुझे रिलेशनशिप कंटिन्यू करना ही करना है। <clears throat> ये तो मुझे उनकी थॉट्स दिख रहे हैं कि वो एक्शन लेना चाहते हैं, वो रियलिटी में क्या एक्शन लेंगे वो देख लेते हैं।
वो एक अभी गाना भी आया है ना, अ, जागी हूँ ना सोई हूँ तेरे ख्यालों में खोई हूँ, शायद यही गाना है। <laughs> सुर थोड़ा इधर उधर हो गया, लेकिन, अ, वही सिचुएशन आपका चल रहा है ना, जागे हो ना सोए हो, उसी के ख्यालों में खोए हो। थोड़ा बाहर निकलो, अपने करियर या फिर लाइफ में थोड़ा सा ध्यान तो आपको देना चाहिए। आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन देख लेते हैं। हाथ में चूड़ी दिया होगा उन्होंने आपको कभी, ठीक है। वाओ, देखो मैंने मांगा था कि क्या एक्शन होगा और डायरेक्टली रीयूनियन का कार्ड आया, तो इससे बेहतर मैं कार्ड क्या निकालूं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। डेफिनेटली आने वाले टाइम में आप दोनों का रीयूनियन होगा। रीयूनियन से तो आप लोग बच नहीं पाओगे, ये तो आपका होकर ही रहेगा। किसी फ्रेंड के थ्रू होगा, किसी जान पहचान के थ्रू होगा, अगस्त के एंड तक होगा और काफ़ी पॉजिटिवली ये चीज़ होगी। नेगेटिव नोट पे रिश्ता ख़त्म नहीं होगा, काफ़ी पॉजिटिव नोट पे होगी। सो दैट्स इट गाइज, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई और मिलते हैं अगली रीडिंग पे। तब तक अपना ख्याल रखें। Bye guys.